Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोक गीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस video में हम बताने वाले हैं आपको गर्भ में लड़का पहले पता लगता है आपको कि लड़का है या फिर लड़की के बारे में पहले पता लगता है। पहले किसका मालूम पड़ता है आपको, बेटा है या बेटी, तो कौन सबसे ज़्यादा हलचल करता है और किस महीने पर करता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस करें मेरी आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। साथ ही दोस्तों, वीडियो पसंद आया करे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें और अपने कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस हमें ज़रूर दिया करें। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं हम लड़का किस महीने पर आपको जैसे पता लगता है कि लड़का है या लड़की है। तो दोस्तों, अगर तीसरे साढ़े तीन महीने पर आपके बच्चे ने कोई हलचल नहीं की, कोई मूवमेंट नहीं की और आपके लड़के ने छठवें महीने पर जाकर बच्चे ने हलचल की है, तो ऐसा माना जाता है कि आने वाली संतान एक बेबी बॉय होता है, क्योंकि लड़का हमेशा छठवें महीने पर ही हलचल करते हैं। या तो छठवें महीने के लास्ट में करते हैं या फिर पंद्रह दिन निकल जाते हैं तब करते हैं। तो ऐसा मानना है कि आने वाली संतान एक बेटा ही होगा। दूसरा है, लड़का कौन से महीने से ज़्यादा हलचल करता है। तो जो लड़का है वो छठवें महीने से ही ज़्यादा हलचल करता है। साढ़े तीन महीने पर अगर आपके बच्चे ने हलचल करना शुरू कर दिया है तो वो लड़की होने के चांस माने जाते हैं। दोस्तों, लड़का जो होता है छठवें महीने पर हलचल करता है क्योंकि वो थोड़ा लेज़ी टाइप में होता है, आलसी होता है, इसलिए थोड़ा लेट चलना शुरू करता है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कि आपको अपने जो बच्चे की हलचल मूवमेंट किस तरह की फ़ील हो रही है। तो अगर आपके बच्चे की हलचल मूवमेंट फील आपको छठवें महीने पर जब भी फील होती है तो बहुत तेज़ी के साथ होती है। काफ़ी तेज़ी से बच्चा मूवमेंट करता है, हलचल करता है, आपके पूरे पेट को हिला देता है, इतनी तरीके इतनी ज़ोर से करता है। माना जाता है छठवें महीने से जब भी स्टार्ट होता है बच्चे का हलचल करना, लड़का जब कंसीव किए होते हैं तो काफ़ी तेज़ी के साथ वो हलचल करता है, मूवमेंट करता है और वो पूरे दिन करता ही रहता है, लेकिन शाम होते होते वो थोड़ी मूवमेंट अपनी कम कर देता है। तो ऐसा अगर आपके साथ भी है तो आने वाली संतान एक पुत्र की प्राप्ति होगी। दूसरा जो लक्षण है, अगर आपकी जो कमर है पीछे से, वो कमर ही कमर आपकी बढ़ रही है और पीछे का जो एरिया होता है आपका ऊपर का, वहाँ से आपको खालीपन महसूस हो रहा है, सिर्फ आपके कूल्हे कूल्हे बढ़ रहे हैं और आपकी जो कमर है ऊपर की साइड वो खालीपन यानी कि जगह छोड़ रही है, तो ऐसा माना जाता है कि आने वाली संतान एक बेबी बॉय ही होता है, लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। दोस्तों, अगले जो लक्षण की हम बात कर रहे हैं वो है अगर आपके बहुत ज़्यादा नाक पर और माथे पर पसीना आता है, सर्दियां हैं अब लेकिन फिर भी आपके बहुत ज़्यादा पसीना आता है, ऐसा माना जाता है कि ये ladka hone ki nishani होती है। साथ ही दोस्तों, अगर जीभ में आपके थोड़ा सा सफ़ेद सफ़ेद सा लगा रहता है, मैल सा आपको दिखाई देता है, दूध सा दिखाई देता है, लेकिन छुड़ाने की कोशिश करते हैं वो छूटता नहीं है, तो ये बेटा होने की सबसे बड़ी निशानी मानी जाती है। अगर आपके साथ भी ये लक्षण दिखाई देते हैं तो आप समझ सकते हैं आने वाली संतान एक पुत्र की प्राप्ति होगी।